संपूर्ण बिहार सार का ये पांचवा भाग है। इसमें हम आपको बिहार के नवीनतम आंकड़े बता रहे हैं, इंपॉर्टेंट हैं, इनको नोट करते रहेंगे, समझते चलेंगे। प्रति व्यक्ति आय सर्वाधिक कहाँ है? ये पट, पटना में है। बिहार के पटना की सब प्रति व्यक्ति आय सर्वाधिक है, दो तीन नंबर पे आता है बेगूसराय। सबसे कम प्रति व्यक्ति आय किस जिले की है? यह है शिवहर की और अररिया, दो नाम है आपके, ठीक है। सबसे ज़्यादा सबसे कम है शिवहर की, उसके बाद अररिया की। सबसे अधिक कहाँ किस है, किस जिले की है? पटना की। सर्वाधिक गरीब तीन जिले देखिए, इसमें दो बता रहे हैं, किशनगंज और अररिया। सबसे कम गरीब तीन जिले कौन से हैं? वो है पटना सबसे कम गरीब है, धनी जिलों में आता है ये नाम। पटना का सबसे धनी जिला है बिहार का, और प्रति व्यक्ति आय भी ज़्यादा है, इसीलिए सबसे धनी भी जिले हैं। अगला है सबसे अधिक बागबानी भूमि किसके पास है? शिवहर के पास है। आय सबसे कम है लेकिन सबसे अधिक बागबानी भूमि है शिवहर के पास और अररिया, ठीक, इन दो जिलों में। 2020 में सर्वाधिक वर्षा वाले जिले रहे थे आपके किशनगंज और सुपौल। 2020 में सबसे कम जनसंख्या वाले जिले रहे थे अरवल और कैमूर। एनएच की सर्वाधिक लंबाई वाले तीन जिले एनएच सबसे ज़्यादा पटना में है, नेशनल हाईवे, उसके बाद मधुबनी में है। एनएच की सबसे कम लंबाई वाले तीन जिलों में है, सबसे अधिक, अधिक तो पटना में, उसके बाद सबसे कम है शिवहर में, जहाँ की प्रति व्यक्ति आय सबसे कम है, सबसे अधिक बागभूमि बागबानी भूमि है शिवहर में, ठीक है। सर्वाधिक नगरीकृत तीन है, कौन है नगरीकृत? सबसे अधिक है पटना, सबसे अधिक नगर नगरीकरण है पटना के बाद है फिर मुंगेर। सबसे कम नगरीकृत कौन है? मधुबनी, मधुबनी सबसे कम नगरीकृत है, उसके बाद है बांका। सर्वाधिक बिजली की खपत कहाँ होती है? पटना में होती है। सबसे कम कहाँ होती है? वो शिवहर में होती है, ठीक है। सेकेंड नंबर वाले भी नोट करते रहेंगे। चावल के उत्पादन में शीर्ष तीन जिले कौन से हैं? हम आपको दो ही बता रहे हैं, रोहतास है और औरंगाबाद है। गेहूं के उत्पादन में तीन जिले कौन से हैं? वो आपका रोहतास और मुजफ्फरपुर, इन दो सबसे अधिक होता है रोहतास में, उसके बाद मुजफ्फरपुर में। मक्का के उत्पादन में तीस शीर्ष कौन से तीन जिले हैं? ये है कटिहार और है पूर्णिया, पूर्णिया। दलहन के उत्पादन में शीर्ष तीन जिले हैं आपके, पटना है, ठीक, और है नालंदा। गन्ने के उत्पादन में शीर्ष तीन जिले कौन से हैं? वो है आपका पश्चिमी चंपारण है और गोपालगंज। गन्ना सबसे अधिक पश्चिमी चंपारण में होता है, उसके बाद गोपालगंज में। केले के उत्पादन में सर्वाधिक स्थान पर सबसे नंबर वन जिला है मधुबनी, ठीक, फिर वैशाली है। अमरूद का सबसे अधिक उत्पादन होता है नालंदा में, फिर मुजफ्फरपुर। इसी तरह आम का देखेंगे तो आम का कहाँ होता है? दरभंगा में।
फिर पूर्वी चंपारण। आलू का सबसे अधिक उत्पादन होता है पटना में, ठीक है, और उसके बाद नालंदा में। प्याज का सर्वाधिक उत्पादन कहाँ होता है? नालंदा में होता है प्याज का। उसके बाद पश्चिम चंपारण। मछली का सबसे अधिक उत्पादन होता है मधुबनी, ठीक है। तो सबसे कम नगरीकृत भी मधुबनी है और मछली के उत्पादन में सब सर्वाधिक जो है उत्पादन करने वाला जिला भी मधुबनी है, ठीक। उसके बाद आता है दरभंगा, ठीक। अगला देख लेते हैं, बिहार सरकार द्वारा किए गए महत्वपूर्ण समझौते क्या हैं, कौन से हैं। ऊर्जा जरूरतों को पूरा करने के लिए बिहार खरीद हेतु, देखिए बिहार और छत्तीसगढ़ में समझौता हुआ है ऊर्जा जरूरतों को पूरा करने के लिए, ठीक। अगला है, बिहार में पहला बायोगैस प्लांट लगाने के लिए समझौता, मोस्ट इंपॉर्टेंट है। पहला बायो बायोगैस प्लांट लगाने के लिए समझौता हुआ है गेल इंडिया के साथ। फिर से बोल दे रहे हैं, गेल इंडिया के साथ बिहार में पहला बायोगैस प्लांट लगाने के लिए समझौता हुआ है। बिहार में एमएसएमई क्षेत्र को बढ़ावा देने के लिए समझौता हुआ है बिहार सरकार और सिडबी में। विभिन्न विद्युत क्षेत्र ऊर्जा के आदान प्रदान के लिए समझौता हुआ है कहाँ? बिहार और नेपाल में। आईटीआई को सेंटर ऑफ एक्सीलेंस बनाकर युवाओं को रोजगार दिलाने के लिए समझौता हुआ है बिहार सरकार और टाटा टेक्नोलॉजी के बीच में। अगला है, अपने अपने राज्य के सात गांवों की अदला बदली के लिए समझौता हुआ है बिहार और उत्तर प्रदेश में। फिर से कह रहे हैं, अपने अपने गांवों की सात राज्यों, अपने अपने राज्यों के सात जो गांव हैं उनकी अदला बदली के लिए समझौता बिहार और उत्तर प्रदेश में हुआ है कि हम आपके गांव गोद लेंगे, आप हमारे लीजिए, ठीक है। सरकारी स्कूलों में मिड डे योजना के कार्यान्वयन के लिए समझौता हुआ है बिहार सरकार और अक्षय पात्र फाउंडेशन द्वारा, ठीक है। मिड डे मील के कार्यान्वयन के लिए बिहार सरकार और अक्षय पात्र फाउंडेशन है एनजीओ, इसके द्वारा में समझौता हुआ है। इसी तरह मुजफ्फरपुर के कैंसर अस्पताल बनाने की समझौता हुआ है बिहार सरकार में और टाटा मेट्रो मेरो मेमोरियल सेंटर के बीच में, ठीक। तो आप देख सकते हैं हमने आपको जो नवीनतम आंकड़े बताए, तो बिहार के नवीनतम आंकड़े आप नोट कर सकते हैं। इसमें हमने हमने आपको प्रथम और द्वितीय बता दिया है, ठीक। तृतीय भी आप इसको नोट कर सकते हैं, स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। इसके अलावा बिहार सरकार द्वारा किए गए महत्वपूर्ण समझौते भी हमने आपको बताए हैं, ठीक। तो इसको भी देख लीजिएगा। देखिए ऊर्जा ज़रूरतों को पूरा करने के लिए जैसे बताया ना, बिहार और छत्तीसगढ़ के साथ हुआ है, पहला बायोगैस प्लांट गेल, गेल इंडिया के साथ है। तो इम्पॉर्टेंट है ये, ये टॉपिक और ये पॉइंट इंपॉर्टेंट हैं, इनको नोट कर लीजिएगा। चलिए अब हम आपको क्या बताएंगे, पद्म पुरस्कार एवं बिहार बताएंगे, ठीक। चलिए इसको पढ़ते हैं।
देखिए बिहार और पद्म पुरस्कार में देखेंगे, बिहार के तीन व्यक्तियों को पद्म पुरस्कार 2023 के तहत पद्मश्री पुरस्कार दिया गया है। तीन को दिया गया है। क्या नाम है उनके? देखिए पहले हैं श्रीमती सुभद्रा देवी, कला के क्षेत्र में इनको मिला हुआ है पद्म पुरस्कार। सेकेंड नंबर पे है आना श्री आनंद कुमार हैं, इनको शिक्षा और साहित्य के क्षेत्र में मिला हुआ है। श्री कपिल देव प्रसाद को मिला हुआ है कला के क्षेत्र में। तो कला के क्षेत्र में दो को मिला हुआ है, सुभद्रा देवी जी को और कपिल देव प्रसाद को, ठीक है। और आनंद कुमार को शिक्षा और साहित्य में मिला है। श्रीमती सुभद्रा देवी देखिए, मधुबनी की मिथिला लोक चित्रकलाकार सुभद्रा देवी को पेपर मेसी कला के उत्कृष्ट योगदान के योगदान के लिए पद्मश्री दिया गया है। पेपर मेसी कला में कागज को पानी में पहले फुलाया जाता है, फिर उसे कूटकर विभिन्न प्रकार आकार दिया जाता है। तो पेपर मेसी कला क्या है, हमने पढ़ाई, जैसे पानी को भिगो देना है, पानी में कागज को भिगो देना है और उसको कूटकर विभिन्न आकार में आकृतियां बनाना है, पेपर मेसी कला है। श्रीमती सुभद्रा देवी को मधुबनी की मिथिला लोक चित्र कलाकार हैं, इसी के लिए उनको पद्म पुरस्कार मिला है 2023 का। आनंद कुमार को देखेंगे, श्री सुपर थर्टी के संचालक और प्रसिद्ध गणितज्ञ पटना के श्री आनंद कुमार को शिक्षा और साहित्य के क्षेत्र में महत्वपूर्ण योगदान के लिए उनको पद्मश्री पुरस्कार मिला है, ठीक है। तो पद्मश्री इनको भी मिला है आनंद कुमार को। इस पर आधारित ऋतिक रोशन पर ने जो द्वारा अभिनीत ये फिल्म भी आपने देखी होगी सुपर थर्टी, ठीक है। तो ये बेस्ट थर्टी को सिलेक्ट करते हैं, पढ़ाते हैं और उसको उनको विभिन्न आईआईटी संस्थानों में ये उनका दाखिला होता है, ये निःशुल्क पढ़ाते हैं। तो आनंद कुमार के विषय में जानते भी होंगे आप, आनंद सर के बारे में। श्री कपिल देव प्रसाद कौन है? ये नालंदा निवासी हैं। कपिल देव प्रसाद को बावन बुटी और बुनाई के क्षेत्र में उत्कृष्ट कार्य के लिए पद्म पुरस्कार इनको दिया गया है, ठीक है। तो कौन से थे? हमने पहले बताया आपको सुभद्रा देवी, फिर है आनंद कुमार और फिर है कपिल देव प्रसाद, ठीक है। बुनाई के क्षेत्र में इनको नालंद इनको बावन बूटी बुनाई के क्षेत्र में पद्मश्री पुरस्कार मिला है। अब पद्मश्री के बाद देखेंगे बिहार के दो व्यक्तियों को 2022 के तहत पद्मश्री पुरस्कार दिया गया। 2022 के पद्मश्री देखेंगे, ये है आचार्य आचार्य चंद चंदना जी सामाजिक कार्य के लिए मिला है और शैबाल गुप्ता को मिला है साहित्य और शिक्षा के लिए, मरणोपरांत दिया गया है शैबाल गुप्ता को। आचार्य चंदना जी देखते हैं, राजगीर विरासत की संस्थापक आचार्य चंदना जी का चयन पद्मश्री पुरस्कार 2022 के लिए इनको किया गया है। जैन धर्म में आचार्य पद प्राप्त करने वाली प्रथम साध्वी हैं ये, ठीक है, आचार्य चंदना जी। और चौरासी वर्षीय चंदना जी लगभग 50 वर्षों से लोगों की सेवा कर रही हैं। शैबाल गुप्ता क्या हैं? शैबाल गुप्ता को देखते हैं। यह है एशिया डेवलपमेंट रिसर्च इंस्टीट्यूट के संस्थापक हैं डॉक्टर शैबाल गुप्ता। मरणोपरांत इनको पद्मश्री 2022 से दिया गया है। डॉक्टर शैबाल गुप्ता प्रख्यात अर्थशास्त्री थे ये। तो 2022 के लिए आचार्य चंदना देवी हैं, जैन धर्म की साध्वी हैं, ठीक, सामाजिक कार्यों के लिए मिला है। और शैबाल गुप्ता जो इनको मरणोपरांत मिला है ये अर्थशास्त्री के रूप में, ठीक। पद्मश्री पुरस्कार 2021 देख लेते हैं, हमने आपको 23 बताया, 22 बताया, ठीक, 21 देख लीजिए। बिहार के पाँच व्यक्तियों को पद्मश्री पुरस्कार 2021 से सम्मानित किया गया है। एक को पद्म भूषण और चार को पद्मश्री दिया गया है, ठीक है। तो रामविलास पासवान को पद्म भूषण से सम्मानित किया गया। रामविलास पासवान किसी परिचय के मोहताज नहीं, उनको पद्म भूषण से सम्मानित किया गया है। अन्य चार जिनको पद्मश्री सम्मान से सम्मानित किया गया उनके नाम है रामचंद्र मांझी। रामचंद्र मांझी को पद्मश्री मिला है 2021 का। किस क्षेत्र में? कला, भोजपुरी लोक नर्तक हैं ये। दुलारी देवी को कला के लिए मिला है, मधुबनी पेंटिंग के लिए। अगला है डॉक्टर दिलीप कुमार को चिकित्सा के लिए मिला हुआ है 2021 का पद्मश्री। और मृदुला सिन्हा को मिला हुआ है साहित्य और शिक्षा के क्षेत्र में, इनको मरणोपरांत मिला है। रामविलास पासवान, इन्हें सार्वजनिक मामलों में उनको योगदान के लिए मरणोपरांत पद्म भूषण पुरस्कार 2021 से सम्मानित किया गया है। पाँच दशकों में रामविलास पासवान नौ बार लोकसभा और दो बार राज्यसभा सांसद रहे हैं। नौ बार लोकसभा में और दो बार राज्यसभा सांसद रहे, बहुत बड़ी उपलब्धि। उन्नीस सौ छियानबे से अट्ठानवे तक भारत के रेल मंत्री रहे, ठीक है। नौ बार लोकसभा, दो बार राज्यसभा और छियानबे से अट्ठानवे तक रेल मंत्री। ये आंकड़े पूछे जा सकते हैं। उन्नीस सौ उनहत्तर में पहली बार सोशलिस्ट पार्टी से विधायक ये बने थे उनहत्तर में। उन्नीस सौ सत्तर में पहली बार हाजीपुर से इन्होंने लोकसभा सांसद का चुनाव जीता था। आठ अक्टूबर 2020 को चौहत्तर वर्ष की आयु में केंद्रीय मंत्री उपभोक्ता, केंद्रीय मंत्री जो थे ये उपभोक्ता मामलों के मंत्री थे, इसके पद पर रहते हुए इनका निधन हो गया था। रामचंद्र मांझी, रामचंद्र मांझी को बिहार की कला संस्कृति में योगदान के लिए पद्मश्री से सम्मानित किया गया है। 1925 में छपरा के तुजू तुजापुर गांव में इनका जन्म हुआ था। भिखारी ठाकुर की परंपरा को जीवित रखने का श्रेय इनको जाता है, ठीक।
2017 में संगीत नाटक अकादमी पुरस्कार इनको दिया जा चुका है। दुलारी देवी देखते हैं। मिथिला पेंटिंग की चित्रकला सुश्री दुलारी देवी को कला के क्षेत्र में योगदान के लिए पद्मश्री पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। मिथिला कला में एक मास्टर पेंटर और प्रशिक्षक दुलारी देवी को एक कला शिक्षक बनने में एक लंबा सफर तय करना पड़ा। मधुबनी जिले के रोट रांटी गांव में दुलारी देवी अपने चित भित्ति चित्रों और गांव के दृश्यों और गणेश और दुर्गा के चित्रों के लिए ये विख्यात हैं। विदेशी कला प्रेमी गीता वुल्फा ने उनके जीवन पर सचित्र किताब flowing my paint brush, flowing my paint brush नाम से इन्होंने प्रकाशित की है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, दुलारी देवी पर flooring, flowing my paint brush ये पुस्तक प्रकाशित की है विदेशी कला प्रेमी है गीता वल्फा ने। ठीक है, उनके जीवन पर सचित्र ये किताब प्रकाशित हुई है। इंपॉर्टेंट पॉइंट है। डॉक्टर दिलीप कुमार को देखते हैं। डॉक्टर दिलीप कुमार जी को चिकित्सा के क्षेत्र में योगदान के लिए पद्म पुरस्कार से सम्मानित किया गया है और उनको देखिए बांका में जन्म हुआ। तिरानबे वर्षीय डॉक्टर सिंह बिहार के भागलपुर जिले के पीरपैंती प्रखंड में शेम शेरमारी गांव में दवाइयाँ देते थे। उन्होंने तकरीबन अड़सठ साल में लाखों गरीबों को मुफ्त और कईयों को मामूली पैसा लेकर उन्होंने इलाज कराया। तो डॉक्टर साहब दिलीप कुमार को इसलिए मिला हुआ है। अगला देख लेते हैं, सुश्री मृदुला सिंह की उपलब्धि देख लेते हैं। सुश्री मृदुला सिंह को कला और साहित्य के क्षेत्र में योगदान के लिए मरणोपरांत पद्मश्री से सम्मानित किया गया है। ठीक है, गोवा की पूर्व राज्यपाल मुद्रा मृदुला सिन्हा का जन्म हुआ था बयालीस में, बिहार के मुजफ्फरपुर में हुआ था। उन्होंने अपने जीवन काल में छियालीस से अधिक पुस्तकें लिखी, जिसमें ज्यों मेहंदी के रंग मृदुला सिन्हा द्वारा लिखी गई, नई देवरानी और घरवास इसमें शामिल हैं। ठीक है, तो चलिए विद्यार्थियों, ये हमने आपको बताया बिहार में, बिहार और पद्म पुरस्कार बताया आपको 2023 में किनको मिला है। ठीक, थोड़ा सा देख लेते हैं। तेईस में श्री श्रीमती सुभद्रा देवी, आनंद कुमार, कपिल देव प्रसाद, इनके विषय में हमने आपको बताया। ठीक है, बाईस में किसको मिला है पद्मश्री? आचार्य चंदना जी, शैबाल गुप्ता। ठीक, इनके विषय में बताया ना हो आप नोट कर लीजिएगा, बताया तो हमने आपको है ही है। बिहार के 2021 के विषय में बताया, 21 में किनके किनके विषय में बताया, रामचंद्र, इसमें बताया हमने आपको रामचंद्र मांझी बताया। ठीक, नंबर दो पे दिला दुलारी देवी बताया। ठीक, और रामविलास पासवान, इनके विषय में भी बताया हमने आपको। ठीक है, थोड़ा सा आपको आपके लिए रिवीजन करे दे रहे हैं हम।
रामविलास पासवान के बारे में बताया, रामचंद्र मांझी है, ठीक है, दुलारी देवी देखिए, और डॉक्टर दिलीप कुमार बताया, सुश्री मृदुला सिन्हा के विषय में बताया, ठीक। जो चीज़ें हैं आप स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा, इसलिए हम आपको मौका भी दे देते हैं। पॉइंट के रूप में बना करके लिखिए, बढ़िया से तैयारी हो जाएगी आपकी। हमारे ये जो क्लास चल रही है इसमें बिहार, संपूर्ण बिहार सार, इसमें मेरे हिसाब से कोई चीज़ छूटनी नहीं चाहिए, ठीक है। हमने सभी चीज़ें अधिकतर प्रयास किया है कवर करने का। चलिए विद्यार्थियों, जब पुरस्कारों की बात चलिए तो चर्चित पुरस्कार 2022-23 के हम आपको बता देते हैं, ठीक है। पद्मश्री के बाद स्वच्छ सुजल शक्ति सम्मान 2023 का किसको मिला है? बबीता गुप्ता को मिला है, ये मुजफ्फरपुर बिहार की हैं। राष्ट्रीय C B I P award मिला है 2022 का गंगा जल आपूर्ति योजना और गयाजी डैम को। कबीर कोहनूर सम्मान किसको मिला है? प्रोफेसर सुधा सिन्हा को मिला है, 2023 का मिला है। राष्ट्रीय फ्लोरेंस नाइटिंगेल अवार्ड 2021 का मिला है नाजिया परवीन को, अररिया सदर अस्पताल की नर्स हैं। नर्स के क्षेत्र में सर्वाधिक महत्वपूर्ण योगदान करने वाली मिलता है नाइट फ्लोरेंस नाइटिंगेल के नाम पर जो अवार्ड है ये मरीजों की सेवा करने के लिए नाजिया परवीन को मिला है, अररिया सदर अस्पताल की हैं। डिजिटल इंडिया अवार्ड 2022 मिला है डॉक्टर एन विजयलक्ष्मी को। राकेश मोहन सम्मान किसको मिला है? यह है राजेश कुमार नाटक निशब्द के लिए। मोहन राकेश पुरस्कार मिला हुआ है राजेश कुमार को उनके नाटक निशब्द के लिए। दीनानाथ शरण सम्मान भी 2000 मिला है, पुरस्कार मिला है प्रोफेसर सुधा सिन्हा को। सुधा सिन्हा कौन है? दर्शन शास्त्री हैं, कवित्री हैं, ठीक है। बिहारी पुरस्कार 2022 किसको मिला है? यह है डॉक्टर माधव हांडा, पुस्तक पंचरंग चोला पहर सखीरे। बिहारी पुरस्कार 2021 को उसको मिला है मधुर कांकरिया, हम यहाँ थे के लिए। अटल काव्य रत्न सम्मान मिला हुआ है 2022 किसको? हिमकर श्याम सारण को मिला है। कथाक्रम सम्मान मिला है 2022 का किसको? ऋषिकेश सुलभ को। विश्व साहित्य शिक्षक पुरस्कार 2022 मिला है प्रोफेसर अरुण कुमार झा को मधुबनी के लिए। उस्ताद बिस्मिल्लाह खां युवा पुरस्कार मिला हुआ है मैथिली ठाकुर ठाकुर को, ये मधुबनी की हैं। स्वच्छता सारथी पुरस्कार 2022 मिला हुआ किसको? विनीत कुमार को, औरंगाबाद है, प्लास्टिक कचरे से पेट्रोल बनाने के लिए इनको मिला है, ठीक है। स्वच्छता सारथी पुरस्कार 2022। बाल जलवायु पुरस्कार 2022 मिला हुआ है किसको? स्पर्श, पटना जलवायु और पर्यावरण के क्षेत्र में असाधारण उपलब्धि के लिए।
नेक्स्ट देखते हैं, बाल साहित्य पुरस्कार 2022 किसको मिला हुआ है? यह उर्दू भाषा के लिए लिखा है जफर कमाली को, सीवान, ठीक। और मैथिली भाषा के लिए डॉक्टर वीरेंद्र झा को मिला हुआ है। नारी शक्ति पुरस्कार मिला हुआ है अनीता गुप्ता को। Nelson Mandela Nobel peace award मिला है वीरेंद्र कुमार को, गया नगर निगम के मेयर हैं। राष्ट्रीय नारी रत्न अवार्ड मिला है डॉक्टर नम्रता आनंद को, ठीक। और नोट कर सकते हैं, चलिए इम्पोर्टेंट कवर कर लेते हैं कुछ इसमें, ठीक। इसमें राष्ट्रीय शिक्षक पुरस्कार 2022 मिला है निशी कुमारी पटना को, ठीक। गणतंत्र दिवस की 2022 में प्रस्तुत झांकी में प्रथम कौन है? वो है बिहार शिक्षा परियोजना परिषद को। अगला है बिहार चेंज मेकर अवार्ड 2022 मिला है मनोहर कुमार को। युवा वैज्ञानिक पुरस्कार 2021 मिला है ओम प्रकाश इंजोला जहानाबाद को। दीनदयाल अंत्योदय कृषि पुरस्कार मिला है 2020 वंदना कुमारी को। साहित्य अकादमी पुरस्कार 2022 हिंदी भाषा का मिला हुआ है बद्री नारायण को। मिथिला भाषा का मिला है अजीत आजाद को। साहित्य अकादमी युवा पुरस्कार 2022 मिला हुआ है नवकृष्ण ऐहिक को। साहित्य अकादमी और भाषा सम्मान मिला है 2022 का मैथिली भाषा में डॉक्टर उदयनाथ को, ठीक। बाकी इसमें इम्पोर्टेंट इम्पोर्टेंट जो हैं इनको आप थोड़ा सा ज़्यादा एम्फसाइज कर लीजिएगा, जोर दे दीजिएगा, ठीक। जैसे साहित्य अकादमी के ज़्यादा इम्पोर्टेंट हैं ये, और साहित्य अकादमी भाषा सम्मान देख लीजिएगा, ठीक। प्रधानमंत्री राष्ट्रीय बाल पुरस्कार 2022। चीज़ें विद्यार्थियों इतना ज़्यादा हो जाती हैं कि हर चीज़ एक चीज़ याद रखना बड़ा मुश्किल है, ठीक है। तो आप इम्पोर्टेंट इम्पोर्टेंट है, आप नोट्स बनाएंगे, इनको याद करेंगे तो ज़रूर इम्पोर्टेंट है, आपकी परीक्षा में आने की संभावना है। तो चर्चित पुरस्कार सम्मान 2022-23 हमने आपको बताए, इनको स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा, तैयार करिएगा आप इनको। तो चलिए विद्यार्थियों, पांचवें बिहार सार के पार्ट में हम इतना ही रखते हैं। नेक्स्ट पार्ट में हम आपको कुछ और बिहार के विषय में जानकारी देंगे। जैसे आपको मालूम है हम ए टू जेड कवर कर रहे हैं ना, तो कोशिश प्रयास ये है कि अच्छे से अच्छे और ज़्यादा से ज़्यादा चीज़ें हम कवर कर लें जो परीक्षा की दृष्टि से महत्वपूर्ण है। आता यही सभी है परीक्षाओं में, आपकी जो आने वाली परीक्षाएँ हैं जो है बिहार की, ठीक है। चलिए जुड़े रहिए हमारे चैनल से ताकि हम आपको अच्छी से अच्छी चीज़ें दे सकें। फिर मिलते हैं, नमस्कार।